का हम तो कह रहे हैं सरकार से कि विकास योजना से mukhiya को अलग कर दीजिए, सरकार का यही मंशा है तो विकास योजना से पूर्णतः अलग कर दीजिए।
तो फिर mukhiya बनने
केंद्र सरकार सचेत हो जाए और राज्य सरकार के अधिकारी जो हमारे अधिकारों में कटौती करने का प्रयास किए हैं वह भी सचेत हो जाएं। हम सभी जग चुके हैं। ग्राम पंचायतों के अधिकार और हक के लड़ाई के लिए सभी पंचायत प्रतिनिधि, चाहे वो ग्राम पंचायत का प्रतिनिधि हो या पंचायत समिति हो या जिला परिषद सदस्य हो या वार्ड सदस्य हो, सबके अधिकारों में कटौती की जा रही है और सबको लड़ाने का काम अधिकारियों के द्वारा किया जा रहा है। लेकिन मुख्यमंत्री जी को ध्यान से सुनना पड़ेगा और सोचना पड़ेगा कि आपके अधिकारी अंधे, लूल्हे, लंगड़े हो चुके हैं, कोई काम नहीं कर रहा है।
बात नहीं सुनते,
जो पंचायती राज विभाग का जो अधिकारी है झूठ बोल रहा है और केंद्र सरकार के भी अधिकारी जो मनरेगा के सभी लोग झूठ बोल के गुमराह करके केवल गरीबों का के साथ अन्याय किया जा रहा है।
इतना बड़ा आरोप लगा है, इतना बड़ा आरोप लगा है।
ये आरोप नहीं है, माननीय मुख्यमंत्री जी के तरफ हम लोगों का मांग है।
सदन के अंदर में राम मनोहर लोहिया ने कहा था कि भारत की आत्मा गांव में बसती है, लेकिन गांव जो होता है पंचायत स्तर पे होता है और पंचायत के जो mukhiya होते हैं वो गांव का विकास करते हैं। आज के समय में बिहार के जो भी पंचायत है उन पंचायतों की जो mukhiya होते हैं उनके जो हक है उसको कटौती किया जा रहा है और कटौती करने पर जो भी mukhiya प्रतिनिधि है वे लोग विरोध कर रहे हैं। हमारे साथ में मिथिलेश राय है जो mukhiya संघ के अध्यक्ष है, इनसे बातचीत करते हैं कि कैसे देख रहे हैं जो आपके हक की कटौती हो रही है और जितने भी आपके जो mukhiya लोग हैं वे सारे लोग कह रहे हैं कि ये सही नहीं हो रहा है, कैसे देख रहे हैं?
देखिए, लगातार हमारे हक ग्राम पंचायत का जो अधिकार है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ तिरानवे में हम लोगों को ग्राम पंचायतों को सशक्त करने के हेतु संविधान संशोधन किया गया था। उस संविधान संशोधन में था कि ग्राम पंचायतों को उनतीस अधिकार सौंपे जाएंगे, लेकिन राज्य सरकार स्तर पर, खासकर राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों स्तरों पर ग्राम पंचायतों के को मजबूती प्रदान करने हेतु, महात्मा गांधी के ग्राम स्वराज के सपना को साकार करने हेतु कोई प्रयास नहीं किया जा रहा है। सभी लोग लगे हुए हैं, चाहे वो देश के ग्रामीण विकास मंत्री हों या राज्य सरकार के हों या सभी लोग किसी न किसी रूप में ग्राम पंचायतों के प्रति सजग और संवेदनशील नहीं है। सरकार का काम है कि ग्राम पंचायत, आज ग्राम पंचायत का अधिकार अगर संपूर्ण अधिकार मिला होता तो बिहार में आम जनता को दर दर की ठोकरें खानी नहीं पड़ती। आज हम प्रखंड में गांव के लोग जाते हैं, मनरेगा के मजदूर जाते हैं अपना रोजगार मांगने के लिए, रोजगार नहीं मिलता है।
पेमेंट नहीं मिलता है।
मजदूरों को दो सौ तीस रुपया, दो सौ रुपया भी नहीं मिल पाता है।
हम्म।
आज साढ़े तीन सौ, चार सौ में रोल मजदूर मिल पा रहे हैं। आज हमारे मजदूर बेरोजगार हैं और बिहार सरकार कहती है कि हम पलायन रोकने का काम करते हैं, केंद्र सरकार कहती है कि पलायन रोकने का काम करते हैं, लेकिन न केंद्र सरकार का इस पर ध्यान है न राज्य सरकार का ध्यान है। एक तो मनरेगा पहले से बाधित था, जिसमें रोजगार पूरी तरह बंद हो चुका था, ठप था, ठप कर दिया गया और पुनः नए सिरे से सोलर स्ट्रीट लाइट का मामला हो, जिसमें एजेंसी राज्य स्तर पर चयन किया गया।
हम्म। ठप था। हम्म।
किस लिए राज्य स्तर पर? हम इम्प्लीमेंट एजेंसी है, हमको भुगतान करने का अधिकार है, कार्य करने का अधिकार है। आपने दो साल से माननीय मुख्यमंत्री की योजना को अधर में लटका के रखा। आप आप जो विभाग के प्रधान सचिव है, सब कहते थे कि नहीं भाई, बिहार में हम हर गांव में सोलर स्ट्रीट लाइट से जगमग कराने का काम करेंगे, लेकिन मुख्यमंत्री जी को ध्यान से सुनना पड़ेगा और सोचना पड़ेगा कि आपके अधिकारी अंधे, लूल्हे, लंगड़े हो चुके हैं, कोई काम नहीं कर रहा है।
बात नहीं सुन
जो पंचायती राज विभाग का जो अधिकारी है झूठ बोल रहा है, और केंद्र सरकार के भी अधिकारी जो मनरेगा के सभी लोग झूठ बोल के गुमराह करके केवल गरीबों का के साथ अन्याय किया जा रहा है।
इतना बड़ा आरोप लगा है, इतना बड़ा आरोप लगा है।
ये आरोप नहीं है, माननीय मुख्यमंत्री जी के तरफ हम लोगों का मांग है कि आपको धूल झोंका जा रहा है, धूल झोंक करके अधिकारी आपको गुमराह कर रहे हैं। और पंचायत सरकार का भवन का मामला है, आपने खुद दो वर्ष पहले माननीय मुख्यमंत्री जी कहे थे कि एलईओ का परफॉर्मेंस ठीक नहीं था, इसलिए आपने कहा कि नहीं ग्राम पंचायतें ही पंचायत सरकार भवन का काम कराएगी, तो उसका रेट घटा करके एक करोड़ तीस लाख कर दिया गया।
देख, हाँ,
और चूंकि ग्राम पंचायत को कराना था, और पुनः एलईओ को, एलईओ का परफॉर्मेंस 78 योजना आज भी बाधित है, अठहत्तर योजना बाधित है उसका पंद्रह साल से, बारह साल से, लेकिन उस पर कोई काम नहीं हो रहा है। और फिर उसी एजेंसी को जो ब्लैकलिस्टेड एजेंसी था एलईओ, उसको हटा दिया गया था।
उसको हटा दिया गया, फिर
फिर उसको प्रधान सचिव ने पंचायती राज का जो कैबिनेट का बैठक था, कैबिनेट के बैठक में तथ्य को छिपा करके और माननीय मुख्यमंत्री जी और माननीय सभी मंत्रियों के समक्ष तथ्य को छिपाने का काम किया है।
पेश कर दिया गया।
यह सरासर कहीं ना कहीं जो पंचायती राज अधिनियम है उसका उल्लंघन करते हुए और कोई विस्तृत प्रतिवेदन मंत्रिमंडल में नहीं पेश किया गया और संध्या समय प्रधान सचिव के द्वारा प्रेस रिलीज जारी करता है, किया जाता है और फिर तीन तारीख को प्रेस रिलीज अपना आदेश निकाल करके कि अब योजनाएं का संचालन और क्रियान्वयन ग्राम पंचायत नहीं करके आपके एलईओ करेगी। तो हम लोगों का मानना है साफ साफ कि केंद्र सरकार सचेत हो जाए और राज्य सरकार के अधिकारी जो हमारे अधिकारों में कटौती करने का प्रयास किए हैं वह भी सचेत हो जाए। हम सभी जग चुके हैं। ग्राम पंचायतों के अधिकार और हक के लड़ाई के लिए सभी पंचायत प्रतिनिधि, चाहे वो ग्राम पंचायत का प्रतिनिधि हो या पंचायत समिति हो या जिला परिषद सदस्य हो या वार्ड सदस्य हो, सबके अधिकारों में कटौती की जा रही है और सबको लड़ाने का काम अधिकारियों के द्वारा किया जा रहा है। हमारा मांग है, हम लोग मांग करते हैं सरकार से कि सरकार पुनः समीक्षा करे और पुनर्विचार करे इस योजना पर, पंचायत सरकार की योजना पर। और एक और बात कि पीएचडी के द्वारा हमारा उस समय भी आरोप था हम लोगों का कि सात निश्चय योजना को फ्लॉप ग्राम पंचायत में पीएचडी के द्वारा किया गया। हमारा प्राकलन चौदह लाख पचास हजार में बनाया जाता है और पीएचडी का प्राकलन तीस लाख में बनाया, चालीस लाख में बनाया जाता है।
चालीस लाख, चालीस लाख
यह भी समीक्षा का विषय है कि पीएचडी के द्वारा ग्राम पंचायत को नकारा साबित करने के लिए कोशिश की गई कि ग्राम पंचायत यह योजना सही ढंग से संचालित नहीं कर रही है और फिर राज्य योजना से पैसा आया, किस परिस्थिति में दिया गया?
क्यों बनाया जा रहा है?
हम तैयार थे, हम लोग तो मांग किए थे कि हमें एक से दो लाख रुपया भी प्रति बार दीजिएगा, आपका सारा योजना जो पंचायत में कार्यरत है अच्छा से काम हो जाएगा, उसका मेंटेनेंस हो जाएगा।
अच्छा से काम हो जाएगा।
आपने मेंटेनेंस पॉलिसी तक नहीं बनाया। हम उप मुख्यमंत्री जी से भी मांग करते हैं कि माननीय उप मुख्यमंत्री जी आप भी संज्ञान में लीजिए और माननीय मुख्यमंत्री जी भी इस प्रकार की जो भी हकमारी की जा रही है तो ये ग्राम पंचायतों के हक में नहीं है और राज्य के विकास के हक में नहीं है।
एक
केंद्र सरकार और राज्य सरकार अगर हमारे अधिकारों में कटौती बर्दाश्त नहीं की तो हम लोग इस नौ तारीख को कल कल हम लोग अपना आपात बैठक बुलाए हैं और आपात बैठक कल के आगे रणनीति करेंगे, बनाएंगे और कल के बाद हम लोगों का धरना प्रदर्शन आंदोलन और न्यायालय के शरण में भी जाएंगे और ग्राम सभा से बहिष्कार भी करेंगे सभी योजनाओं का। हम तो कह रहे हैं सरकार से कि विकास योजना से mukhiya को अलग कर दीजिए, सरकार का यही मंशा है तो विकास योजना से पूर्णतः अलग कर दीजिए।
तो फिर mukhiya बनने का फायदा क्या हुआ?
नहीं, फायदा से मतलब नहीं है, सरकार का वही मंशा है, अधिकारियों का मंशा है, तो अधिकारी विकास योजना काम कराए।
नहीं। मिथिलेश राय है, mukhiya संघ के अध्यक्ष हैं और ये साफ तौर पे कह रहे हैं कि हम लोग तत्काल एक मीटिंग कर रहे हैं और मीटिंग के बाद में अगर ये बात नहीं सुना जाएगा तो सड़क से लेकर के सदन तक हम लोग लड़ाई लड़ेंगे। बाकी नाम हमारा केशव है, Public Station आप देख रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।